आज हम बनाने जा रहे हैं घर पर बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता tacos. तो चलिए इसे बनाते हैं। एक कप मैदा, मैदे की जगह आप आटा भी यूज़ कर सकते हैं। फिर इसमें डालना है एक चौथाई चम्मच नमक। नमक डालने के बाद इसे मिक्स करेंगे। फिर हमें इसमें डालना है थोड़ा थोड़ा कर कर पानी और इसका एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेना है। जैसा हम रोटी के लिए तैयार करते हैं, बिल्कुल सेम हमें वैसे ही तैयार करना है। अब इसे रख देंगे। फिर मैंने लिया है तीन बॉयल्ड आलू, इन्हें मैश कर लेंगे। इन्हें अच्छे से मैश कर लीजिए। उसके बाद हमें लेना है एक पैन। पैन में डालना है करीबन एक चम्मच ऑयल और उसमें ऐड करेंगे कटी हुई बारीक सब्जियाँ। यहाँ पे मैंने शिमला मिर्च, बीन्स, गाजर, टमाटर यूज़ किया है। आप अपने अकॉर्डिंग भी यूज़ कर सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो सब्जियाँ भी इसमें डाल सकते हैं। अब इन्हें थोड़ा सा पका लेंगे। फिर इसमें डालना है एक बारीक कटी हुई हरी मिर्ची और मैश किया हुआ आलू। आलू डालने के बाद फिर इसमें डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हमें डालना है एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच चाट मसाला, एक चौथाई चम्मच चिली फ्लेक्स, एक चौथाई चम्मच गार्लिक पाउडर। अगर आपके पास गार्लिक पाउडर नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे वापस से मिक्स करना है और फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जो डो हमने तैयार किया था, अब इसकी बॉल्स बना लेंगे और बिल्कुल रोटी की जैसे इसको बेल लेना है। जैसे हम रोटी बनाते हैं बिल्कुल सेम हमें इसे वैसे ही बनाना है। इसे इस तरीके से बेल लीजिए। ये देखिए, ये रोटी ना बहुत ज़्यादा पतली है ना बहुत ज़्यादा मोटी है, नॉर्मल साइज़ है। ऐसे ही सारी बना कर रख लीजिए। फिर एक पैन पे इसको डाल देंगे और पैन में ही इसे सेक लेंगे। इस तरीके से हमें इसको दबा दबा कर सेक लेना है।
इसे हमें डायरेक्ट हीट पे नहीं सेकना है, इसी तरीके से हमें इसे सेकना है। अगर आपके पास रोटियां बच गई हैं गेहूं के आटे की तो भी आप उसमें भी ऐसे करके बना सकते हैं। अब उसकी बॉल बनाने के बाद इसे इस तरीके से हाथ से कर लेना है। ये देखिए, इसी तरीके से बना के सब रख लेंगे। फिर रोटी के ऊपर डालेंगे एक चम्मच टमाटो सॉस, उसे पूरे पे स्प्लिट कर देंगे। इसे अच्छे से फैला दीजिए। अब मेयोनीज़ डालना है, मेयोनीज़ डाल के भी इसे अच्छे से स्प्रेड करना है। और जो मसाला हमने तैयार किया है आलू का, उसको इसमें रख लेंगे। ये देखिए, इसे थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। फिर हमें पैन लेना है और उसमें डालना है करीबन एक चम्मच ऑयल। जब ऑयल गर्म हो जाएगा, जो हमने ये तैयार किए हैं tacos, उसको इसमें सेक लेंगे। इससे ये crispy हो जाएगा और खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। इस तरीके से करके जो नीचे की लेयर है वो भी सिक जाएगी। अब इन्हें निकाल लेंगे। अब हमें इस पे डालना है प्याज। अगर आप चाहें तो आप कोई भी चटनी इसके ऊपर डाल सकते हैं। प्याज डालेंगे, टमाटर डालेंगे। ये देखिए, इस तरीके से इन्हें अच्छे से इस पर डाल देंगे। और फिर मैंने इसके ऊपर डाला है थोड़ी सी आलू भुजिया, जिससे ये थोड़ा सा crispy और हो जाएगा और खाने में टेस्टी लगेगा। इसी तरीके से हमें सारे tacos अपने तैयार कर लेने हैं।